साई राम प्यारे बच्चों, आज हम यहाँ पर पुनरावर्ती करेंगे, रिवीजन करेंगे। किसका रिवीजन करेंगे? SA1 का, जो अभी आपको पता है कि आपका एग्ज़ाम आने वाला है, तो आज हम यहाँ पर रिवीजन करेंगे। रिवीजन करने से पहले एक बार हम जो एग्ज़ाम में आने वाले हैं पार्ट पर एक नज़र डाल लेते हैं। पार्ट नंबर तीन, पतंग और गुब्बारा। पार्ट नंबर चार, बतूता का जूता, जो एक कविता है। पार्ट नंबर छः, हमारा तिरंगा झंडा। और पार्ट नंबर सात, मैं हूँ मधुमक्खी। ये चार पार्ट आपने पढ़े हैं, पढ़े हैं ना बच्चों? तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इन चारों पाठों को अच्छी तरह से इसका रीडिंग करना है। आपको रीडिंग, चारों पार्ट का रीडिंग करना है, क्योंकि पार्ट के अंदर से भी आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसलिए बच्चों आपको पाठ पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इसके साथ पाठ में हमने जो पाठ में जो अभ्यास कार्य किए, अभ्यास कार्य भी आपको करना ज़रूरी है। और पाठ में जो हमने हिंदी क्लास वर्क में नोटबुक में जो भी क्वेश्चन आंसर लिखे वो भी आपको करने ज़रूरी है, क्योंकि कहीं से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसलिए बच्चों आपको हिंदी अविरल की जो हमारे जो चार पाठ हैं उसका आपको रीडिंग करना है। तो आज हम चार पार्ट पर आधारित दो प्रकार के प्रश्न आज यहाँ पर हम रिवीजन करेंगे, पुनरावर्ती करेंगे। तो प्रश्न नंबर क दिया है, प्रश्नों के सही उत्तर चुनकर सही का निशान लगाएँ। टिक द करेक्ट आंसर. यहाँ पे तीन विकल्प दिए रहेंगे, प्रश्न दिया रहेगा और तीन विकल्प में से जो सही है, जो सही है उस पर आपको क्लिक करना है। दूसरा ख दिया है, नीचे दिए रिक्त स्थानों के सही शब्द चुनिए। फिलिंग द ब्लैंक्स दिया है, उसमें भी आपको तीन विकल्प दिए रहेंगे। तीन विकल्प में से जो विकल्प सही है उस पर आपको क्लिक करना है। नीचे दिए रिक्त स्थानों के सही शब्द चुनिए, टिक द करेक्ट वर्ड. तो आज हम यहाँ पर बच्चों दो प्रकार के प्रश्नों का रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न यहाँ पर दिया है क, प्रश्नों के सही उत्तर चुनकर सही का निशान लगाइए। यहाँ पे प्रश्न को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है बच्चों। प्रश्नों के सही उत्तर चुनकर सही का निशान लगाएँ, टिक द करेक्ट आंसर. पतंग किसके सहारे उड़ती है? यहाँ पे प्रश्न क्या दिया है, पतंग किसके सहारे उड़ती है, और उसके नीचे तीन विकल्प दिए हैं। पहला दिया है डोर, दूसरा दिया है गुब्बारे और तीसरा दिया है गैस। तीन विकल्प में से जो सही विकल्प है उसको आपको चुनना है और चुनकर उस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे बच्चों दिया है, पतंग किसके सहारे उड़ती है, डोर, गुब्बारे, गैस। तो इसका उत्तर क्या आएगा बच्चों, डोर, गुब्बारे, गैस। तो इसका उत्तर क्या आया? डोर। तो डोर को आपको क्लिक करना है। दूसरा प्रश्न दिया है, हमारे झंडे में प्रमुख कितने रंग हैं? हमारे झंडे में प्रमुख कितने रंग हैं? इसमें भी बच्चों देखिए तीन विकल्प दिए दिए है ना? तीन विकल्प में से एक विकल्प आपको चुनना है और उस पर क्लिक करना है। तीन, पांच, सात। हमारे झंडे में प्रमुख कितने रंग हैं? कितने रंग हैं बच्चों? तीन। तो तीन को आपको सही विकल्प चुना और चुनकर उस पर आपने क्लिक किया। तो इस तरह से बच्चों आपको प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और जो सही उत्तर है उसको चुनकर क्लिक करना है। अभी दूसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न देखते हैं यहाँ पे। इब्न बतूता का जूता कहाँ पहुंच गया? इब्न बतूता का जूता कहाँ पहुंच गया? कहाँ पहुंच गया बच्चों? अगर आपने ये कविता पढ़ी है तो इसका उत्तर आपको आता होगा। जापान, दिल्ली, आगरा। इब्न बतूता का जूता कहाँ पहुंच गया? कहाँ पहुंच गया बच्चों? जापान। तो जापान पर आपको क्लिक करना है। ये उसका उत्तर सही है, सही विकल्प आपने चुना और चुनकर उसको आपको आपने सही का निशान लगाया। प्रश्न नंबर चार देखिए, किसी भी देश के लिए झंडा किन बातों का प्रतीक है? किसी भी देश के लिए झंडा किन बातों का प्रतीक है? तीन ऑप्शन दिए, तीन विकल्प दिए, आजादी, लड़ाई, गुलामी। तो इसका उत्तर क्या आएगा बच्चों? आजादी। तो आजादी को आपको चुना और आपने उस पर सही का निशान लगाया, सही का बटन दबाया या सही क्लिक किया। किसी भी देश के लिए झंडा किन बातों का प्रतीक है? आजादी का प्रतीक है। अभी आगे प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर पांच, कौन अंडे देने का कार्य करती है? कार्य करती है यानी काम करती है। कौन अंडे देने का कार्य करती है? अगर आपने पाठ पढ़ा है तो आपको इसका उत्तर आसानी से आपको मिल जाएगा। रानी मक्खी, मधुमक्खी, मधु। कौन अंडे देने का कार्य करती है बच्चों? रानी मक्खी। तो ये इसका उत्तर आया और आपने उस पर सही का निशान लगाया, सही पर आपने क्लिक किया। अभी प्रश्न नंबर छह देखिए, इब्न बतूता के हवा कहाँ कहाँ घुस गई?
इब्न बतूता के हवा कहाँ कहाँ घुस गई। ये कविता है हमारी इब्न बतूता, पढ़ी है ना आपने? इब्न बतूता के हवा कहाँ कहाँ घुस गई। नाक और कान, आँख और नाक, मुँह और कान। कहाँ कहाँ घुस गई थी बच्चों? नाक और कान में घुस गई थी। तो सही विकल्प, तीन विकल्प दिए हैं, तीन में से कौन सा है सही? नाक और कान। तो इस तरह से बच्चों आपको प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और जो सही विकल्प है उसको चुनना है और चुनकर सही का निशान लगाना है। अभी अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों, प्रश्न नंबर सात। संसद भवन पर प्रतिदिन कितने राष्ट्रीय ध्वज एक साथ फहराए जाते हैं? संसद भवन पर प्रतिदिन कितने राष्ट्रीय ध्वज एक साथ फहराए जाते हैं? चार, तीन, दो। तीन विकल्प दिए हैं। पहला दिया है चार, दूसरा दिया है तीन, तीसरा दिया है दो। तो इसका उत्तर क्या आएगा बच्चों? तीन। तो सही विकल्प आपने चुना और चुनकर उस पर सही का निशान लगाया। तीन। संसद भवन पर प्रतिदिन कितने राष्ट्रीय ध्वज एक साथ फहराए जाते हैं? कितने फहराए जाते हैं? तीन। तो आपने तीन को चुना और चुनकर उस पर सही का निशान लगाया। संभव और खुशी किसकी बातें सुन रहे थे? ये पाठ के बीच में से दिया है प्रश्न। संभव और खुशी किसकी बातें सुन रहे थे? किसकी बातें सुन रहे थे? इसके नीचे तीन विकल्प दिए हैं, माँ की, पिताजी की, मधुमक्खी। किसकी बातें सुन रहे थे बच्चों? मधुमक्खी की। तो मधुमक्खी पर आपको सही का निशान लगाना है, सही पर आपको क्लिक करना है। तो संभव और खुशी किसकी बातें सुन रहे थे? मधुमक्खी की बातें सुन रहे थे। अभी अगला प्रश्न देखते हैं। ख, नीचे दिए रिक्त स्थानों के सही शब्द चुनिए। यहाँ पे बच्चों देखिए फिलिंग द ब्लैंक्स दिए हैं और इसके नीचे भी तीन विकल्प दिए हैं, उसमें से आपको एक चूज करना है, चुनना है और उस पर क्लिक करना है। टिक द करेक्ट वर्ड. पहला देखिए बच्चों, पानी से डैश चीज पानी में तैरने लगती है। पानी से डैश चीज पानी में तैरने लगती है। इसके नीचे भी तीन विकल्प दिए, तीन ऑप्शन दिए है ना। पहला दिया है भारी, हल्की, बराबर। तो इसका उत्तर क्या आएगा बच्चों? क्या आएगा? हल्की। तो हल्की पर आपको क्लिक करना है।
आया बच्चों समझ में आपको कि प्रश्न को पहले आपको ध्यान से पढ़ना है और उसके नीचे जो तीन विकल्प दिए हैं, तीनों विकल्पों को भी आपको ध्यान से पढ़ना है और जो सही विकल्प है उस पर आपको सही का निशान लगाना है, यानी कि क्लिक करना है। प्रश्न नंबर दो देखिए, राष्ट्रीय फूल डैश है। राष्ट्रीय फूल डैश है। इसके नीचे भी तीन ऑप्शन दिए हैं। पहला दिया है गुलाब, कमल, सूरजमुखी। गुलाब, कमल, सूरजमुखी। हमारा जो राष्ट्रीय फूल है वो कौन सा है? कमल। तो कमल पर आपको क्लिक करना है। आया बच्चों समझ में आपको? अभी आ, आगे देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन, छत्ते के भीतर एक ही आकार के डैश कोनों के कई कमरे होते हैं। छत्ते के भीतर, भीतर यानी अंदर, एक ही आकार के डैश कोनों के कई कमरे होते हैं। ये भी पाठ के बीच में से दिया है। अगर आपने पाठ पढ़ा है तो इसका उत्तर आपको आसानी से आता है, आता होगा ना। तो इसलिए बच्चों आपको पाठ की रीडिंग करनी है, पठन करना है। पहला ऑप्शन दिया है बीस, दूसरा दिया है सोलह और तीसरा दिया है छह। तो इसका उत्तर क्या आएगा बच्चों? छह। छत्ते के भीतर एक ही आकार के छह कोनों के कई कमरे होते हैं। तो सही विकल्प आपने चुना और सही विकल्प पर आपने सही का निशान लगाया। अभी प्रश्न नंबर चार देखिए, हरा रंग डैश का प्रतीक है। हरा रंग डैश का प्रतीक है। तीन ऑप्शन दिए, तीन विकल्प दिए हैं। पहला दिया है हरियाली और खुशहाली, दूसरा दिया है शांति और सच्चाई, और तीसरा दिया है त्याग और बलिदान। यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए। अगर आपने गलत विकल्प चुना और गलत पर निशान लगाया तो आपका मार्क्स कट जाएगा। इसलिए प्रश्न को पहले आप ध्यानपूर्वक पढ़िए, देखिए और उसके बाद सही विकल्प चुनकर सही का उस पर निशान लगाइए। हरा रंग किसका प्रतीक है? हरियाली और खुशहाली का प्रतीक है। आपको तीन विकल्प दिए हैं, तीन में से आपने एक विकल्प चुना और उस पर आपने सही का निशान लगाया, यानी कि क्लिक किया। तो इस तरह से बच्चों आपको प्रश्नों को पहले ध्यान से पढ़ना है, पढ़ने के बाद तीनों विकल्प को अच्छी तरह से पढ़ना है और जो उत्तर सही है उस पर आपको क्लिक करना है।
प्रश्न नंबर पाँच, मधुमक्खी डैश की सहायता से सफ़ाई कटाई का कार्य करती है। कार्य करती है यानी काम करती है। मधुमक्खी डैश की सहायता से सफ़ाई कटाई का कार्य करती है। पैरों, हाथ, मुँह। यहाँ पे देखिए बच्चों, तीन विकल्प दिए हैं। तीन दिए हैं ना, उसमें से एक विकल्प आपको चुनना है और चुनकर उस पर सही का निशान लगाना है, यानी कि क्लिक करना है। तो मधुमक्खी किसकी सहायता से? पैरों की। मधुमक्खी पैरों की सहायता से सफ़ाई कटाई का कार्य करती है। अभी प्रश्न नंबर छह देखिए, रानी मक्खी प्राय डैश के मौसम में अंडे देती है। रानी मक्खी प्राय डैश के मौसम में अंडे देती है। तीन विकल्प दिए हैं, सर्दियों, वसंत, गर्मियों। कौन से मौसम में अंडे देती है रानी मक्खी? वसंत। तो वसंत को आपको टिक करना है और उस पर सही का निशान लगाना है। तो इस तरह से बच्चों आपको पहले प्रश्नों को ध्यान से पढ़ना है और नीचे दिए विकल्पों को भी ध्यान से पढ़ना है और जो उत्तर सही है तीन विकल्प में से किसी एक विकल्प को चुनकर उस पर आपको सही का निशान लगाना है, यानी कि क्लिक करना है। तो आज बच्चों हमने यहाँ पर दो प्रकार के प्रश्नों का रिवीजन किया, पुनरावर्ती की। अगले वीडियो में हम इसी पार्ट के कुछ और प्रश्नों का रिवीजन करेंगे। तब तक बच्चों आप अपनी हिंदी अविरल की जो हमारी जो पुस्तक है उसको आपको रीडिंग करना है, हिंदी क्लास वर्क का जो नोट्स हमने लिखे हैं वो आपको पढ़ना है और जो अभ्यास कार्य हमने जो किए वो आपको करने हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बच्चों इसके आगे का रिवीजन करेंगे। धन्यवाद।